তাড়াতাড়ি।
फिलहाल क्या सिचुएशन है जो मतलब ब्रू रिफ्यूजी का रिपाट्रिएशन का बात चल रहा है?
वो पहले से ही माननीय राजनाथ सिंह जी जब गृह मंत्री थे उसी समय मिजोरम सरकार, त्रिपुरा सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट और मिजो शरणार्थी के जो प्रतिनिधि, इनमें से बातचीत हुई थी। इनको मिजोरम में जाना है ऐसा इन लोगों ने लिखित रूप से दिया है और उसी का जो व्यवस्था है वो अभी हो रहा है। मिजोरम से लोग आए हैं, ऑफिसर्स आए हैं, इनको जहाँ जहाँ दिया गया है आइडेंटिफाई उस उस एरिया में जाएंगे, जो जो कंडीशन इनके तीन साल के लिए के, केंद्र सरकार रिहेबिलिटेशन देंगे, उनको इतना पैसा देंगे, इनको ये देंगे, उनको शिक्षा का व्यवस्था करेंगे, तो वो सब इसमें कंडीशन में है। इस कंडीशन को मान के जिन जिन को जाना है और एक समय था वो समय अभी आ गया है, इसलिए उसी हिसाब से योजना के हिसाब से केंद्र सरकार, मिजोरम सरकार और त्रिपुरा सरकार तीनों मिलकर जो सिद्धांत लिया था उसी सिद्धांत को अंजाम देने के लिए ये मिजोरम का टीम आया है और मेरे को लगता है सभी लोगों ने सहमति दी है, तो ये चीज़ हो तो सबके लिए अच्छा है।
सर, हर बार देखा जाए लास्ट पंद्रह साल से मैं मॉनिटरिंग कर रहा हूँ, जब रिपेट्रिएशन का बात आता है तो लीडर्स कुछ ना कुछ इशू पे इसको टाल देते हैं। Do you think the government should be little stronger in this?
बिल्कुल केंद्र से जहाँ तक मेरे principal additional chief secretary Kumar Alok ji इस बैठक में दिल्ली में गए थे और केंद्र सरकार इस बार मामले में बहुत कड़ाई शक्ति शक्ति से पेश आएंगे, क्यों, क्योंकि ये एक कुछ लोग इसको अपना एक जरिया बना लिया है और इसको केंद्र सरकार को समझ में आता है, त्रिपुरा को आता है, मिजोरम सरकार को भी समझ में आता है। तो ये धंधा छोड़े और इंसान के इंसान जैसा व्यवहार करने में मदद करे, ये मैं कहूँगा। और ये सब सबके सामने आ गया है, ये सब मोदी सरकार में नहीं चलने वाला है और ना हमारे सरकार में, ना जोरमथंगा के सरकार में चलने वाला है। जोरमथंगा भी, भी इस मामले में शक्ति से सीरियसली देख रहा है और मैं भी देख रहा हूँ। ये सब धंधा करने के लिए मोदी दुकान लगा ले, फल के दुकान लगा ले, ये सब ना करे।
और आप क्या रिकमेंडेशन देंगे अगर कोई टाइमली कोई करते हैं तो कोई भी करेंगे कि आपके
देखिए, ऐसा ये केंद्र सरकार के मामला है, केंद्र सरकार बहुत अच्छे ढंग से इसको डील कर रही है।
अभी जो आज जो प्रोग्राम हुआ, अगर कोई टाइमली अपना मान लीजिए कोई वीक बंदा है टाइमली अगर खत्म करते हैं तो।
ये बिना केंद्र सरकार मैं कुछ घोषणा नहीं कर सकता हूँ।